खीरे की खेती की जानकारी लेकर इस video के माध्यम से आए हुए हैं। तो आज जो है खीरे की बेसिक जानकारी, इसमें बेसल डोज क्या होगी, इसकी आ, आ, इसको हम कब लगाएं, इसकी कौन सी वैरायटी हमारे छत्तीसगढ़ के क्लाइमेट के लिए सूटेबल रहेगी, पूरी विस्तृत जानकारी देखने के लिए आपको इस video को last तक देखना होगा। तो आज की इस video में हमारे साथ एक विशेष मेहमान जुड़कर जो है खीरे की खेती की पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो उनका मैं स्वागत आज की इस video में करता हूँ। भैया जी, भैया नमस्ते। सबसे पहले तो आ, आपका परिचय सबसे पहले आप दे दीजिए, क्योंकि आप और भी हमारी video में आकर किसानों को जानकारी दे दिए हैं, तो आप अपने एक बार और परिचय दे दीजिए। क्या आप कहाँ से हैं, क्या नाम है?
मेरा नाम दानी राम डेहरे है, मैं ग्राम सोड़ से हूँ और मेरा बाड़ी यहाँ हथपान में है,
जी। अच्छा, तो सबसे पहले बात करेंगे, आप जो है खीरे की जो खेती है वो कितने एकड़ में कर रहे हैं?
छः एकड़ में।
छः एकड़ में आप खेती इसकी खीरे की कर रहे हैं। तो खीरे की खेती करने के लिए कौन सा मौसम आपको ऐसा लगता है कि ऐसे मौसम में इसकी खेती कर हम ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं?
यही बरसात का मौसम है।
अच्छा, बरसात के मौसम में इसकी खेती कर हम ज़्यादा कमाई कर सकते हैं। तो इसमें और जैसे आप खेती अगर इसकी करना चाहता है कोई भी किसान, तो जैसे आपने आपके बाड़ी में हम देखे हैं आपने सहारा देने के लिए बम्बू का सहारा लिया है, तो बिना सहारे की इसकी खेती संभव है कि नहीं है?
हाँ। नहीं नहीं, बिना सहारे संभव नहीं है।
अच्छा, बिना सहारे की इसकी खेती संभव नहीं है। तो आइए पहले हम जानते हैं कि खीरे की खेती करने के लिए सबसे पहली बात आती है आ, मिट्टी की आ, भूमि की तैयारी या सॉइल प्रिपरेशन। खेत की तैयारी आपने किस प्रकार किया है?
पहले तो पंजा चलाए हैं, उसके बाद रोटोवेटर और हेरो ये चलाए हैं, उसके बाद फिर पंजा मारे हैं, पंजा मारकर हेरो मारे, हेरो मारकर सीधा मांदा निकाले हैं, मांदे के बाद उसमें बेसल खाद डाले हैं, डीएपी है और राखड़ है, सुपर फास्फेट ये है, और गोबर खाद भी डाले हैं इसमें।
हाँ। हाँ। जी। हाँ। पंजा मारे हैं। जी। हाँ। अच्छा। हाँ। अब राखड़, हाँ हाँ, सिंगल सुपर जी। तो जैसे मादा आपने तैयार किया, बेसल खाद डाले हैं, तो मादा से मादा की दूरी क्या अभी इसमें खीरे की खेती के लिए एक अच्छा दूरी होगी? मादा से छः फीट, मादा से मादा की दूरी छः फीट।
छः फीट का। छः
तो छः फीट की दूरी मादा से मादा रखे हैं, तो बेसल खाद आपने सबसे शुरुआत में बेसल खाद में क्या आप डीएपी डाले हैं?
बेसल डीएपी और राखड़।
राखड़ दोनों डाले हैं। इसकी मात्रा क्या होनी चाहिए एक एकड़ के लिए?
हाँ। इसमें तो छः एकड़ में पच्चीस बोरी लगा है
छः एकड़ में पच्चीस बोरी डीएपी और राखड़, राखड़ पच्चीस बोरी और डीएपी पाँच बोरी डीएपी।
डीएपी। नहीं नहीं नहीं, राखड़ राखड़ पच्चीस, पाँच बोरी। हाँ।
तो और इसमें और कुछ डाले हैं क्या?
और गोबर खाद डाला है।
माइक्रो गोबर खाद डाले हैं। गोबर खाद कितना लग गया होगा, कितना ट्रॉली लग गया होगा?
इसमें तो दस ट्राली लग गए हैं
अच्छा, दस ट्रॉली छः एकड़ में गोबर खाद लग गया है। उसके बाद बात आती है, आप जब इसकी तैयारी कर लिए तो ड्रिप ड्रिप लगाए हैं, ड्रिप के बाद मल्च बिछाए हैं।
मल्चिंग।
मल्च कितना एमएम का यूज़ आप किए हैं इसमें?
मल्च पच्चीस हाँ हाँ लगभग पच्चीस एम एम।
25 एम एम का लगभग, हाँ 25 25 एम एम का मल्च आपने यूज़ किए हैं।
मल्च है।
उसके बाद बात आती है कि ड्रिप आप पहले चलाए होंगे, उसके बाद इसकी जो खीरे की जो कौन सा वैरायटी बात आती है, वैरायटी कौन सा किस्म आपने लगा,
खीरे का वेराइटी तो क्रिस है।
कृष्ण नाम की जो वैरायटी आती है उसको आपने आ, इसका सीधा बीज को लगाए हैं कि कैसे?
वेराइटी। बीज को लगाए हैं, बीज को।
हाँ, तो बीज लगाने के लिए आपको कैसे पहले ड्रिप से पानी चलाए हैं, उसके बाद ही आप इसमें बीज की रोपाई?
हाँ पहले पानी चलाए हैं उसके बाद बीज लगाए हैं।
हाँ। अच्छा, तो अभी जैसे हम पौधे को देख रहे हैं, अभी पौधे की जो हाइट है बहुत छोटी है, कितने दिन की हो गई है प्लांट?
ये तो दस दिन का हो गया है।
दस दिन की लगभग हो गई है। दस दिन में प्लांट का ग्रोथ आप देख सकते हैं। तो इसके बाद जैसे दस दिन की हो गई है तो इसमें पानी या खाद का शेड्यूल कैसे आप रख रहे हैं? अभी तो बरसात के सीज़न में अभी कुछ खाद पानी रोज़ चला रहे हैं, दो घंटा,
पानी पानी तो रोज़ चलाते हैं इसमें दो घंटा। और खाद तो यूरिया चलाए हैं दस किलो दस किलो यूरिया छः एकड़ के लिए।
दस किलो यूरिया छः एकड़ के लिए।
और इसके बाद फिर दूसरा दिन चलाए हैं तीन तीन किलो यूरिया, तीन किलो पोटास और तीन किलो बारह इकसठ ज़ीरो, दो Kilo magnesium sulphate.
हाँ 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 जी हाँ। अच्छा, दो किलो मैग्नीशियम सल्फेट। इस प्रकार अभी शेड्यूल में ये खाद आप चला रहे हैं।
हाँ।
अभी अब बात करते हैं, इसमें आप बम्बू लगा दिए हैं, बम्बू जो है शुरू से लगाना अनिवार्य है कि या कुछ पौधे बड़े हो जाए तब लगाएं?
नहीं नहीं, शुरू से ही लगाना अनिवार्य है क्योंकि उसका जो निकलता है ना नार हाँ वो दिक्कत करेगा।
हाँ हाँ, नार जो है फैलता है वो। हाँ, तो इसमें अभी रस्सी भी खींचेंगे आप?
हाँ रस्सी भी नीचे में रस्सी मरा, मराएगा, उसके बाद ऊपर में भी तार मराएगा।
हाँ, उसके बाद हम्म, तार जैसे उसके बाद फिर ये नार जैसे बढ़ने लगती है, फिर उसमें सीधा वो चढ़ के ऊपर हो जाती है।
वो उसमें जिग जैग भी मराएगा, सफ़ेद वाला धागा उसमें।
अच्छा, जिग जैग भी करेंगे ऐसे ऐसे।
हाँ हाँ ऐसे।
तो इस प्रकार जो जिग जैग करने के बाद ये नार क्या है पूरे बम्बू में फैल जाती है।
हाँ पूरा फैल जाएगा।
और उसके बाद जैसे इसकी तोड़ाई की बात करें तो कितने दिन में इसकी तोड़ाई स्टार्ट हो जाती है खीरे की?
या तो तीस दिन में हो जाएगा।
तीस दिन में स्टार्ट हो जाती है। तो खर्चे की बात करें, हमको क्या लगता है कि अगर एक एकड़ की अगर अनुमान लगाए अभी तक खर्चा कितना आ गया होगा आपको? एक अनुमान के हिसाब से अगर बात करें तो लगभग कितना खर्चा आ जाता होगा इसकी खेती में?
ये तो एक एकड़ में तो तीस चालीस हज़ार खर्चा शुरुआत में।
अच्छा, हाँ, लगभग शुरुआत में तीस चालीस हज़ार खर्चा आ जाता है।
हाँ हाँ।
तो इसकी अगर मार्केट में वैल्यू की बात करेंगे, जब तीस दिन बाद इसकी तोड़ाई चालू होगी तो क्या वैल्यू रहेगी मार्केट में, इसका डिमांड कैसा है, रेट आपको क्या लगता है कि अच्छा इसका खीरे की खेती से मुनाफा कर सकते हैं?
हाँ मुनाफा तो मिलेगा ही मिलेगा।
हाँ, मुनाफा तो मिलेगा ही। इसकी रेट क्या है, हमेशा मार्केट में अच्छा ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन रेट इसका हमेशा आपको अच्छा मिलता है।
अरे ऊपर नीचे होता रहता है ना रेट। मिलता ही रहेगा।
तो इस प्रकार खीरे की खेती आप भी कर सकते हैं ड्रिप के माध्यम से, मल्च के माध्यम से। मल्च के माध्यम से खेती करने से क्या फ़ायदा होता है, आप कुछ बता।
उसमें उसमें घास नहीं होता है।
हम्म, मल्च का उपयोग करने से घास जो है नहीं उगती है, और जो मादे की जो बीच में जो जगह है उसमें अगर कोई प्रकार का खरपतवार उग जाता है तो उसके लिए क्या किसान यूज़ करेंगे?
उसके लिए निंदाई करवाते हैं या फिर उसमें राउंडअप चलवा देते हैं।
राउंड अप चला देते हैं, इससे जो है खरपतवार पूरा ख़त्म हो जाता है।
हाँ राउंडअप ख़त्म हो जाता
तो इस video के माध्यम से आप पूरी जानकारी समझ पाए होंगे कैसे खीरे की खेती करनी है। आगे भी इस video में हम जब इस ये खेत पूरी तैयार हो जाएगी, जब खीरे की तोड़ाई चालू हो जाएगी, तो उस दौरान भी हम आपको पूरी जो है इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, कौन सी दवाओं दवाइयों का स्प्रे किए हैं।
अभी अभी दवाई चल रही है।
अच्छा, इसमें क्या अभी दवाई चल रहा है?
अभी दवाई इसमें एसीटा डाले हैं इसमें।
हाँ हाँ, और और हाँ, और एक ड्रम में
आधा किलो एसीटा एक ड्रम में और रोगोर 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 चार सौ एम एल और रोको रोको सौ सौ ग्राम और इमिडा दो सौ दो सौ एम एल हाँ एक साथ।
कुछ फंगिस रोगोर चलाए हैं, रोगोर चलाए हैं चार सौ एम एल, और फंगीसाइड रो रोको फंगीसाइड सौ ग्राम। तो इस प्रकार इमिडा ये भी चला है, मतलब एक साथ पूरा कॉम्बी करके चला है। तो ये जो कीटनाशक है अभी छोटे अवस्था से ही ये स्टार्ट कर दिए हैं, क्योंकि ये खीरे की जो खेती है बहुत ही सेंसिटिव होती है, अनेक प्रकार की समस्याएं इसमें देखने मिलती हैं। आगे video जो आएगी उसमें हम पूरी जानकारी लेकर आएंगे। तब तक के लिए इतनी ही जानकारी में आपको संतुष्ट रहना होगा। तो मिलते हैं फिर एक नए video के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।